Hello everyone, I am Rashmi Gupta from MV Academy. Today I am going to tell you something uh, about your choice. मतलब आप English Grammar को लेकर थोड़ा कंफ्यूज रहते हो कि English Grammar की कौन सी बुक आप कंसीडर करो आपके कंपटीशन के एग्ज़ाम के लिए। अगर आप नाइन्थ टेंथ या इलेवेंथ ट्वेल्थ के बेस पे स्टडी करना चाहते हो तो कौन सी बुक कंसीडर करो। देखिए, इसमें एक ये बुक आती है जो रेन एंड मार्टिन की है, English Grammar and composition. इससे आप बेसिक स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, इस बुक से। बट ये है कि ये totally English to English given होती है, समझ रहे हो। इसमें रूल्स भी हैं, प्रॉपर एग्जाम्पल भी हैं। मोस्टली कंपटीशन एग्ज़ाम में इसी से आते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। इसके बाद जब अगर आप इसको फिनिश कर लोगे, इसके बाद आप इस बुक को ले लीजिए। ये है कंपटीशन की मेन, ठीक है। इसमें अगर आपने उस बुक को जो टेंथ लेवल की है उसको आपने फिनिश किया तो इसको पढ़ने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। एक्चुअली बहुत बच्चे होते हैं जो ये कहते हैं कंपटीशन में कि हमको रेन एंड मार्टिन की इंग्लिश पढ़नी है। रेन एंड मार्टिन में अलग से थोड़ी ना कुछ दिया होता है, रहते तो सारे रूल्स वही हैं, बस उसमें एग्जाम्पल बहुत दिए हुए हैं, बहुत ज़्यादा अलॉट ऑफ एग्जाम्पल दिए हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल। एक्चुअली मैंने पहले भी बोला कि आप जितना एग्जाम्पल करोगे ग्रामर में उतना ही आपके लिए बेनिफिट है, उससे आपके रियल जो रूल्स हैं वो डे बाय डे क्लियर होते रहेंगे। समझ आ रही बात? बट ये समझिए कि इंग्लिश आप रट नहीं सकते हो, मतलब आपने बुक परचेज़ करी, अब आप सोचो कि आप अपने मन से रूल्स जनरेट करते रहो, अपने मन से आप एग्जाम्पल सॉल्व कर रहे हो, आप बस रूल उसका लिखते चले जा रहे हो, उससे आपका कंसेप्ट नहीं क्लियर होगा, आप बस उसको रट लोगे, ठीक है। बट अगर आप इसको प्रॉपर समझते हो, किसी की भी गाइडेंस में समझो रूल्स को, उसके बाद इन बुक्स को आप कंसीडर करिएगा। अगर आप पहले ही ये बुक फॉलो कर लोगे तो आप मतलब कर नहीं पाओगे उतना प्रॉपर। बात समझ रहे हैं मेरी आप? इसके लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत है कि आप अपना रूल कंसेप्ट क्लियर करिए। रूल कंसेप्ट करने के बाद फिर आप एग्जाम्पल पे आइए, वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे कि आपको इतना सब कुछ है और कुछ नहीं आता है, ठीक है। ये दोनों बुक्स मैं आपको प्रेफर करती हूँ कि आप इनको कंसीडर करिए, आप इनके स्टडी करिए, बट उसके पहले आपको ग्रामर के रूल आने चाहिए, ठीक है। जैसे वॉइसेज, प्रीपोजिशन के इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, बट प्रीपोजिशन के रूल्स आप रट नहीं सकते हो कि भैया मेक के दो यूज़ होते हैं, अगर केमिकल चेंजिंग हो रहा है तो आपको ऑफ नहीं लगाना है, अदरवाइज़ ऑफ को आपको ऑफ लगाना है। तो ये आप ऐसे रट नहीं पाओगे, आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। सो इसके लिए आप ग्रामर के लिए इनको चूज़ करिए। और अगर इसके पहले आपको अपना बेसिक तैयार करना है तो आप English Grammar की ल्यूसेंट की बुक ले सकते हो। उसमें रूल्स बहुत माइनर से माइनर दिए हैं, बट बहुत सारे दिए हुए हैं, वो भी थोड़ा सा कभी-कभी मतलब प्रॉब्लम क्रिएट करता है कितना रूल है। जैसे आर्टिकल्स में बहुत दिया हुआ है, सिंटेक्स में बहुत दिया है, बट नो डाउट बुक वो भी बहुत अच्छी है, आप उसको भी ले सकते हो। फ़िलहाल मेरे पास रखी है, दिखा दे रही हूँ आपको बुक, ये है, ये है आपकी ल्यूसेंट की English Grammar की, ठीक है। इस बुक को भी आप कंसीडर कर सकते हो, लेकिन आप कोशिश करिए कि पहले आप ल्यूसेंट को फिनिश करिए, या तो सबसे पहले तो आप एक अच्छा सा अपना ट्यूटर सर्च करिए जिसके थ्रू आप पढ़ सको Grammar, one by one notes बनाइए, इसके बाद आप एग्जाम्पल इससे सॉल्व करिए, ठीक है। So all the very best for the English Grammar, and अगर आपको इस बुक से प्रॉफिट मिला हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। Thank you, have a nice day.